किस नंबर पैंतीस।
हम शादी कब करेंगे?
वो फिर से सवाल ले आया था। ईमान ने रुक कर उसे देखा। हमेशा की तरह वो वॉक करते हुए ईमान के हॉस्टल की जानिब जा रहे थे। पहले आप कोई जॉब वगैरह तो कर लें, मेरे घर वाले ऐसे नहीं मानेंगे।
क्या मतलब जॉब कर लूँ? मैं कमा तो रहा हूँ।
उससे अचंभे से पूछा। भनवें सुकड़ गई थी, यूं जैसे ईमान ने पता नहीं क्या कह दिया हो। अच्छा, और अगर मैं कहूँ कि मुजस्समा साज़ी छोड़ दें तो? ईमान ने उल्टा सवाल किया। maseel साकित हुआ। क्या मांग रही थी वो? उससे कोई जवाब नहीं बन पाया।
तुम कहो तो जुआ छोड़ दूंगा।
हम्म, मैंने मुजस्समा साज़ी की बात की है। अगर मैं ये शर्त रख दूँ तो क्या करेंगे आप? उससे पहली बार maseel के चेहरे पर बेबसी देखी थी। किसे चुनता वो, ईमान या फिर अपनी शनाख्त?
पर कोई वजह भी तो होना।
वह एहतजाजन बोला, बस मैं कह रही हूँ इसलिए। वो जानबूझ कर अड़ी, जानना चाहती थी क्या वो अपनी शनाख्त आसानी से छोड़ देता।
हाँ, मैं छोड़ दूंगा।
वो जो अपनी खुशी पर किसी की जान भी कुर्बान कर सकता था, वो उसकी खुशी के लिए अपनी शनाख्त कुर्बान करने को तैयार था। ईमान ने हैरत से उसे देखा। तो फिर क्या कमाएंगे, क्या खाएंगे? वो अब ट्रैक पर आ रही थी।
देखो ईमान, मुझे जॉब करना नहीं पसंद। मैंने अठारह उन्नीस साल की उम्र में वेलेंसिया आने से पहले एक बहुत बड़ी गवर्नमेंट जॉब हासिल की थी, टेस्ट पास करके, पर वो मेरे बस का काम नहीं। मैं जॉब करने वाला बंदा नहीं हूँ।
वो कितनी आसानी से बता रहा था, जबकि ईमान अफसुर्दा निगाहों से उसे देखने लगी। अब्दुल्ला शहाब की एक और निशानी पूरी हो चुकी थी। वो कमा नहीं सकता था, हलाल रिज़्क तो बिल्कुल भी नहीं। तो फिर मुझे क्या खिलाएंगे? वो चिढ़ गई। अब्दुल्ला शहाब का ख्याल उसके ज़ख्म उधेड़ देता था। उसके चिढ़ने पर maseel ने गहरी निगाहों से उसे देखा।
तुम्हारे लिए मैं जॉब कर लूँगा।
आखिर कब तक? चंद महीने, फिर आप कहेंगे मुझसे नहीं होता, फिर क्या करेंगे हम? वो सरापा सवाल थी। वो खामोश था। या फिर आप चाहते हैं कि मैं जॉब करूँगी और हम दोनों का पेट पालूंगी? वो तंज़िया लहजे में बोली। उसके चेहरे तक पर कुरवाहट थी।
वैसे तो इसमें कोई बुराई नहीं है, पर मैं ऐसा नहीं चाहूँगा।
वो गहरा सांस लेते गोया हुआ। नज़रें ईमान से हटाकर अब इधर उधर जमा दी थी। तो फिर जुआ खेलेंगे या डाका डालेंगे? मुझे हराम खिलाएंगे? वो पता नहीं क्यों इतनी कड़वी हो रही थी। उसका मजाक उड़ा रही थी या अपना, या शायद अपना कि उसने खुद के लिए किस शख्स की मोहब्बत को अपना लिया था। ऐसा शख्स जो उसे रिज़्क़ हलाल तक नहीं खिला सकता था।
ईमान, प्लीज़ यार, इतना मत सोचा करो।
वो उसकी ओवर थिंकिंग से परेशान था, इससे बेबसी से बोला, मिस्टर maseel, एक बुत बनाने के अलावा आपके पास है ही क्या? कोई खूबी, कोई हुनर? मुजस्समा गिरी को आपसे छीन लिया जाए तो आपके पास क्या बचता है? maseel के दिल पर खोसा पड़ा था। वो maseel दी बुत साज को कह रही थी कि उसके पास कुछ नहीं था, कोई हुनर नहीं था।
वो बेयकीनी से उसका चेहरा तकने लगा। वो बहुत उखड़ी उखड़ी सी थी, चेहरे पर ज़रा भी ताजगी नहीं थी। जॉब के बाद वो ज़्यादा चिड़चिड़ी हो गई थी।
प्लीज़ ईमान, ऐसे मत कहो, तुम तो मुझे जानती हो।
उसका दिल किया ईमान का हाथ थाम कर उससे अपने दिल के जज्बों की गहराइयों तक महसूस करवाए। आपको क्या लगता है जॉब करना सिर्फ आपके लिए मुश्किल है, बाकियों के लिए बहुत आसान है? वो दोनों पथरीली सड़क के बीच खड़े थे। ये देखें, ईमान ने शूज़ के अंदर से अपना दाना पाँव निकाला। उसे मोज़े नहीं पहन रखे थे, उसके पाँव सूजे हुए थे। जॉब सिर्फ मुझे ज़हनी तौर पर ही नहीं बल्कि जिस्मानी तौर पर भी बीमार कर रही है। ये मेरे पाँव सारा दिन कुर्सी बैठने की वजह से सूज चुके हैं। मेरा माइग्रेन मुसलसल स्क्रीन पर काम करने की वजह से नहीं जाता। मेरे कंधे इतने अकड़े हुए हैं कि हाथ लगाने से दर्द करते हैं। एक पोजीशन में बैठने की वजह से मेरी टांगों का दर्द नहीं जाता। मैं दिन में सौ बार भी कुर्सी से उठूँ तो वो मुझे फ़ायदा नहीं देता, बल्कि मुझे थका देता है। आपको क्या लगता है मैं जॉब करने के लिए बनी हूँ? इतना कुछ सहने के बाद मैं फिर भी जॉब कर रही हूँ, सिर्फ इससे कि हलाल कमा सकूँ, और आप मुझे हलाल खिला नहीं सकते। वाह। आखिरी बात पर जैसे उससे रख कर चपेट मारी थी। maseel हैरत से उसे देख रहा था। वो वाकई चेहरे से बीमार लग रही थी।
ईमान,
उससे ईमान को पुकारा। मेरे बाप ने सारी उम्र यही किया था। उसका लहजा सर्द था।
मैं ऐसा नहीं करूँगा।
उससे धाई दी थी। ईमान ने खामोशी से अपने पाँव बंद जूतों में उड़स लिए। उन्होंने मोहब्बत की दूसरी शादी की और अपनी महबूबा बीवी से यही वादे किए थे। ईमान ने निगाहें उठाकर उसकी आंखों में गाड़ दी, पर अफसोस वो अपनी बात पर कायम नहीं रह पाए। उसकी आंखों में नफ़रत ही नफ़रत थी। maseel साकित खड़ा उसे सुन रहा था। दो मुख्तलिफ लोगों का एक साथ ज़िंदगी गुजारना किसी अजाब से कम नहीं होता मिस्टर अधम। ये बात मुझसे बेहतर कोई नहीं जानता। फिर वो रुकी नहीं, उसके पास से निकलती चली गई और फिर पीछे maseel अपना सर पकड़ कर रह गया था। वो उसे बताना चाहता था कि वो किसी की गुलामी नहीं कर सकता। वो तो इससे खुदा से भी लड़ता रहता था जो इंसानों को अपने अहकामात पर चलने का कहता है, पर वो कहाँ सुनने वाली थी। वालदैन हमारे पहले कसूरवार।
आज के पेरेंट्स, हमारे पेरेंट्स हमारे पहले दुश्मन हैं।
उसका यूनिवर्सिटी में सेशन था। बहुत सारे स्टूडेंट्स उसका सेशन लेने आए थे और अब खामोशी से बैठे उसे सुन रहे थे।
आप लोगों को लगेगा मैं गलत बोल रहा हूँ, पर मैं बिल्कुल ठीक कह रहा हूँ। लेकिन कैसे, ये मैं आपको अभी बता देता हूँ।
क्या किसी ने बताया था उसे कि वो स्याह पैंट पर गहरे ज़ैतून रंग की शर्ट पहने किस कदर दिलकश लग रहा था। स्याह जूते चमचम कर रहे थे और ऐसे ही उसका वजूद चमकता था।
आपको क्या लगता है, आप अपने बच्चों को दो तीन साल की उम्र में मोबाइल पकड़ा देंगे, उसे यूट्यूब खोल कर दे देंगे और फिर ये तवक्का करेंगे कि आपके बच्चे तो बहुत ही शरीफ और मासूम हैं और रहेंगे। आपको क्या लगता है, आपका गुमान सच्चा है या फिर आपने आंखों पर पट्टी बांध ली है?
वो आज बराह रास्त वालिदैन से मुखातिब था। सामने बैठी नस्ल भी चंद सालों बाद उसी रुतबे पर फ़ाइज़ होने वाली थी और वो चाहता था कि उन्हें समझा दे आखिर वालिदैन की ज़िम्मेदारियाँ क्या होती हैं।
जिस उम्र में आपको चाहिए अपने बच्चे को बाहर लेकर जाएं या उसे मिट्टी में खेलने दें, उसे कुदरत के करीब होने दें, उन्हें चरिंद परिंद और हशरात देखने दें ताकि वो कायनात पर गौर करें। चलें बाहर ना सही, पर अपने घर के बागीचे में ही। उस उम्र में आपने उसे मोबाइल फ़ोन पर लगा दिया है और आप चाहते हैं कि वो एक बड़ा साइंसदान बन जाए। क्या आपने दिमाग पर भी पट्टी बांध ली है? वो फ़ोन पर नाच गाना देखकर बड़ा होगा और फिर आप उम्मीद रखेंगे कि आपका बेटा एक बड़ा इंसान बनेगा। क्या बड़े इंसान का मतलब भी पता है आप लोगों को?
वो लम्हे भर को खामोश हुआ।
आपने अपने बच्चों को ज़हनी बीमारी में मुब्तला करके जवान किया है और आप ये तवक्को करते हैं कि आपका बेटा बड़ा होकर आइंस्टाइन बनेगा, आपका नाम रोशन करेगा। मज़ाक खेज़। आपको क्या लगता है जब आपने अपने बच्चों को बचपन में ही फ़ोन देकर उसे घर की चार दीवारी में बंद कर दिया था, उसे आपने डरपोक इंसान बनाकर बड़ा किया है, तो कैसे आपका बेटा या बेटी बहादुर होंगे? ये माएँ, ये आजकल की माएँ, उन्होंने अपने बच्चों को जंग लगा दिया है। हमारी पिछली दो नस्लें इन माओ ने तबाह करके रख दी हैं।
उसका लहजा आज सख्त था। आप कहना चाहते हैं कि हमारी परवरिश ठीक से नहीं हुई? पहला सवाल उभरा था।
आपकी तालीम और तरबियत ठीक से नहीं हुई, परवरिश में तो आप लोगों को सब मिला है।
उसने निगाह हॉल पर डाली।
पता है, आज से दो नस्लें पहले तक हमारी माएँ इतनी भोली थीं कि उन्हें दुनिया का कुछ नहीं पता था। वो पढ़ी लिखी नहीं थी, पर उन्होंने अपनी औलाद को गलत और सही की तमीज़ सिखाई। उन्हें चंद इस्लामी वाक़यात पता थे, उन्होंने अपने बच्चों को मजबूत बनाया। पर पिछली दो नस्लों में जो रेडी मेड सी माएँ मार्केट में आ गई हैं, उनकी वजह से आज हमारी नौजवान नस्ल इस कदर बुज़दिल हो गई है कि हक बात करना तो दूर, उन्हें पता ही नहीं कि हक होता क्या है। क्या सिखाया है आपने अपने बच्चों को? कभी सोचा है कि हशर के रोज़ जब आपकी पकड़ होगी कि मैंने इंसान को अपना खलीफा बनाकर भेजा, उसे कायनात सर करने भेजा और तुमने उस इंसान को छोटा सा डरपोक सा बेबी बना दिया, क्यों किया तुमने ऐसा? तो क्या जवाब देंगी आप?
वो सांस लेने को रुका।
आज के बाप को खैर पैसों के अलावा कुछ सूझता ही नहीं है। वो अपने बच्चों के बेहतर मुस्तकबिल के लिए पता नहीं क्या क्या कर रहा है। यहाँ तक कि हराम कमाकर अपने बच्चों को आज की मादियत परस्ती की दौड़ में शामिल कर रहा है। वो जो दुनिया देख चुका है, फिर भी वो अपने बच्चों को कुछ नहीं सिखा रहा, सवाए इसके कि बड़ी डिग्री लो, बड़ा बिजनेस करो और खूब पैसा कमाओ।
क्या हम बस यही करने आए थे? You know what, हमने अपने बच्चों को गोरों की तरह का रहन सहन तो दे दिया है, अपने बच्चों को हर तरह से वैसा तो बना दिया है, फिर क्या वजह है हम अपने बच्चों को वैसा माइंडसेट नहीं दे पाए? क्यों हमारे बच्चे उन जैसे माहौल में रहकर भी आसमानों की बुलंदियों को देखने की बजाय सिर्फ मादियत परस्त चीज़ों को देख रहे हैं? हमारे माँ बाप हमें कोर्स की किताबें पढ़ने का तो कहते हैं, कम मार्क्स लाने पर हमें लानत मलामत तो करते हैं, पर क्यों हमें वो किताबें पढ़ने को नहीं कहते जो हमारे जहन को खोलने में मदद दे? क्या आपका मकसद सिर्फ अच्छी ज़िंदगी जीना और मर जाना है? मेरा सवाल है आज की माओ से कि आपको क्या लगता है, आप अपने बेटे को खुद से इस कदर करीब करके कब तक अपना बना कर रख लेंगी? आज की माएँ बारिश भी हो तो कहती हैं कि स्कूल ना जाओ, कॉलेज ना जाओ, दिन में हज़ारों फ़ोन करती हैं। मैं ये नहीं कहता कि माँ को अपनी मोहब्बत कम कर देनी चाहिए, पर आपको इतना तो पता होना चाहिए कि आपको अपने बच्चों को सरवाइव करना कैसे सिखाना है, मुश्किल वक्त में, मुश्किल हालात में कैसे रहना है। अरे सरवाइव करना तो दूर की बात है, आज की नस्ल का नौजवान लड़का अब इतना नाजुक हो चुका है कि वो ऑफिस में एसी के नीचे बैठकर काम भी नहीं कर पाता। वो कहता है मुझसे जॉब नहीं होती, मैं वीडियोस बनाऊंगा, पैसा कमा लूँगा। मेरे पास तो अल्फाज नहीं है जिसमें आज की नौजवान नस्ल की पुस्सी को बयान कर सकूं। इन हालात में हम कैसे लड़ेंगे कोई जंग? क्या सब माएँ भूल गई हैं? हमें एक जंग लड़नी है आखिरी वक्त में फितनों के खिलाफ। कैसे लड़ेंगे हम वो जंग, जबकि हम तो खुद अपनी औलाद की शक्ल में फितना पैदा कर रहे हैं। कभी सोचा है आपने?
वो बोला तो बोलता चला गया।
मैं आपको एक बात बताऊं, तमाम माएँ एक बार मेरी बात गौर से सुन लें।
उसे संजीदगी से कहा,
यकीन करें, आज आप परेशान हैं कि आपके बच्चे आपके हाथ से निकल चुके हैं, कुछ ड्रग्स लेते हैं, कुछ बुरे कामों में मुलव्विस हैं, लेकिन वो वक्त दूर नहीं जब ये बच्चे इस कदर पुस्ती में गिर जाएंगे कि आपसे लड़ाई करेंगे। जानते हैं किस लिए? एक लड़का अपने मेल बेस्ट फ्रेंड से शादी करना चाहेगा, एक लड़की लड़कियों में इंटरेस्टेड होगी। इसकी शुरुआत हो चुकी है और वो वक्त दूर नहीं जब ये खुलेआम होगा। एक और बात बताऊं मैं आपको, आप आज चाह रहे हैं कि आपके बच्चे बाहर चलेंगे, लंदन, अमेरिका, यूरोप में सेटल्ड हो जाएं। क्या आपने कभी वहाँ रहने वाले पाकिस्तानियों से, चले मुसलमानों से ही सही, पर पूछा है कि उनके बच्चे क्या कर रहे हैं? यकीन करें वो माँ बाप रो रहे हैं क्योंकि उनके बच्चे गहरी खाइयों में छलांग लगा चुके हैं।
वो जब लंदन में था तो एकेडमी में उसके पास ऐसे बहुत सारे केस आए थे जहां माँ बाप अपने बच्चों को लेकर बहुत परेशान थे।
एक मुसलमान घराने में पैदा होने वाला मुसलमान लड़का खुदकुशी कर रहा है सिर्फ इसलिए कि वो किसी जॉर्ज से शादी करना चाहता है। माँ बाप के लिए किसी मौत से कम नहीं है। ये वहाँ खुलेआम हो रहा है और आपने अपनी औलाद को उसी जानिब राइब कर दिया है। अफसोस की बात है।
वो दुनिया देख कर आया था, वो ठीक कह रहा था।
मुझे ये समझ नहीं आता कि हम टेक्नोलॉजी को कितनी आसानी से इस्तेमाल कर रहे हैं, वो भी गलत कामों में। क्यों हमारे बच्चे ये नहीं सोचते कि ये टेक्नोलॉजी कैसे बनती है, कौन बनाता है? क्यों हमारे दिमागों से सवाल मिट चुके हैं? क्यों हम इतने उलझ गए हैं कि सवाल करना ही भूल चुके हैं?
पर उन माओं का क्या कसूर है जिन्हें अपने बच्चों की अच्छी तालीम और तरबियत के लिए आज के इस महंगाई के दौर में खुद जॉब करना पड़ती है? उनका क्या कसूर है? और अगर हम जॉब ना करें तो हमारे पढ़े लिखे होने का क्या फ़ायदा? यहाँ तक कि अगर हम पाकिस्तान से बाहर रहें और जॉब ना करें तो वहाँ हमें यूज़लेस समझा जाता है, हमारी कोई वैल्यू नहीं है। कि एक प्रोफेसर थी जो उसी यूनिवर्सिटी में पढ़ाती थी।
जॉब करने से मना नहीं किया किसी ने, पर आप खुद देखें, आप टीचर हैं। हमारा तालीमी निज़ाम सिर्फ हमें डिग्री दे रहा है, वो कुछ सिखा नहीं रहा, कोई तरबियत नहीं कर रहा। अगर आप दिन रात मेहनत करके अपने बेटे को सिर्फ एक डिग्री दिलवाती हैं, उसे कुछ सिखा नहीं पाती, तो इससे बेहतर है आप उसे कम डिग्रियां दिलवाएं, उसके साथ रहकर उसे वो सिखाएं जो एक इंसान को इल्म होना चाहिए। वो इंसान जिसे इल्म दिया गया उसे वो इंसान बनाए, उसे वो मुसलमान बनाए। फ़र्क फिर आप खुद देखेंगी। और दूसरी बात, अगर आप बाहर रहकर अपने बेटे को वो नाजुक हसीना बना रही हैं जो कल को किसी मर्द से शादी कर लेगा, तो इससे बेहतर है आप लोग घर में ही रह लें, पर अपने बच्चों को कुछ सिखाएं। खुदा का वास्ता है, इस मादियत परस्ती से निकल आएं। आपके बेटे बचपन से ही दूसरे मर्दों की जानिब राग़िब नहीं होते, बल्कि वो ये सब देखते हैं और आम समझकर उसकी जानिब बढ़ते हैं। ये जहर आप लोग उनके अंदर घोल रहे हैं। आप लोग क्यों नहीं समझ रहे हैं? आखिर कब तक अपनी औलाद के पहले दुश्मन बने रहेंगे? आखिर कब तक?
ये मेरी है।
No, she is mine.
दो खूबसूरत से बच्चे अस्पताल के उस कमरे में एक दूसरे से लड़ रहे थे। उनमें से एक झगड़ालू था जबकि दूसरा खामोश तबी था। वो दोनों एक नन्ही सी बच्ची के कॉट के पास खड़े थे। पहली बार कम को बच्चे ने ज़िद की थी। वो दोनों छः साल के थे। दोनों की आंखें एक जैसी थीं। वो अस्पताल में अपनी आनी से मिलने आए थे जिन्हें अल्लाह ने छोटी सी परी से नवाजा था। उनकी माँ कमरे के दरवाजे पर खड़ी डॉक्टर से कुछ पूछ रही थी। उस पूरे कमरे में सिर्फ दो बेड रखे थे। एक बेड खाली था जबकि दूसरे पर एक औरत लेटी थी और दो कॉट रखे थे जिनमें दो बच्चे थे, बल्कि बच्चियाँ थीं। वो दोनों भागते हुए पहले कॉट के करीब रुक गए। अंदर पड़ी बच्ची ने दोनों की तवज्जो पर वक्त खींची थी। कम को बच्चा पहले मुतवज्जा हुआ था। इससे पहले वो बच्ची को छूता, दूसरा बच्चा गुस्से से फुनकारा,
She is mine, don't touch her.
वो मेरी है, उससे मत छुओ। उससे पहले बच्चे का हाथ झटक दिया।
ये कितनी प्यारी है ना?
उसके रोकने के बावजूद पहले बच्चे ने उस परी के गाल को छुआ, जबकि बेड पर लेटी औरत हैरानी से दो बच्चों को अपनी बच्ची के लिए लड़ते देख रही थी।
अब्दुल हाथ बेटा, आनी इधर है। पीछे वहाँ नर्स आई और उसने बच्चों की माँ को बताया कि वो गलत कोट के पास खड़े हैं। तभी माँ ने अपने बच्चों को आवाज़ देकर उन्हें उंगली के इशारे से दूसरे बेड की जानिब इशारा किया। उस कोट में लेटी बच्ची अब रो रही थी। वॉशरूम का दरवाज़ा खुला और माहम बाहर आई। अब्दुल हाथ, वो उनकी आनी थी जिसने दोनों को देखते ही खुशी से पुकारा। दोनों ने अपनी आनी को देखा, लेकिन वो बच्ची के कोट के पास से नहीं हिले। माहम अब उन्हें हैरत से देख रही थी। पहली बार ऐसा हुआ था, वो भागते हुए उसकी जानिब नहीं गए। माहम ने हैरत से अपनी बहन की तरफ देखा जो अब कमरे में दाखिल हुई, जबकि बेड पे बैठी वो औरत दिलचस्प निगाहों से ये मंजर देख रही थी। उसने बच्चों को नहीं रोका। क्या कर रहे हैं आप लोग? उनकी माँ अपनी बहन से मिलने के बाद चलते हुए उनके करीब आई। वो थोड़ा झुककर बच्ची को देखने लगी। She is cute ना, माशाल्लाह। वो अब अपने बच्चों से पूछ रही थी।
मैंने इसे पहले देखा है, मैं इसे पहले उठाऊंगा।
कमगो बच्चा पहली बार किसी बात पर अड़ा था। माँ ने हैरत से अपने बेटे को देखा। पर ये हमारी नहीं है, हमारी मिन्हा इधर है। माँ ने दूसरे कॉट की जानिब इशारा किया।
No, she is mine.
गुस्सीला बच्चा इतनी ज़ोर से चीखा कि इस बार बच्ची की माँ भी डर गई। वो दोनों कॉट के दोनों जानिब खड़े थे। कमगो बच्चे की निगाहें बच्ची पर जमी थी। उसकी आंखों में अजीब सी चमक थी। बच्ची जो दूसरे बच्चे के चीखने पर डर गई थी, वो अब इधर उधर गर्दन हिला रही थी। कमगो बच्चे ने बच्ची की गर्दन पर दो सफ़ेद निशान देख लिए थे। वो उसके लिए दिलचस्पी का बायस थे, जबकि दूसरा बच्चा गुस्से से अपने भाई को घूर रहा था। उसने बच्ची को छूने के लिए हाथ आगे बढ़ाया, तभी कमगो बच्चे ने उसका हाथ पकड़ लिया। पहली बार उसने अपने भाई को किसी काम से रोका था। वो उसके बड़े बड़े नुकसान कर देता था, पर उसने कभी उसे कुछ नहीं कहा था।
तुम इसे हर्ट कर दोगे, ये बहुत मासूम है, इसे मत छुओ।
और फिर क्या था, गुस्सीले बच्चे ने झटके से अपना बाजू छुड़ाया। उसकी माँ ये सब देख रही थी। उसने बेड पर बैठी बच्ची की माँ को देखा जो थोड़ा परेशान लग रही थी। माजरत, बच्चों को लग रहा है ये हमारी बच्ची है। उसने अपने बच्चों की तरफ से माजरत की। कोई बात नहीं, बच्ची की माँ मुस्कुराई। हाथ बेटा, उससे अब अपने कम को बेटे को पुकारा। बच्चे ने सर उठाकर अपनी माँ को देखा। उसकी माँ की थोड़ी पे अजीब सा निशान था, चमकता हुआ निशान। उसे वो निशान कहीं और देखने को नहीं मिला था, लेकिन आज उसे कोट में लेटी बच्ची की गर्दन पर दो सफ़ेद निशान नजर आए थे और वो उसे भले लगे थे। भाई को भी देखने दो, माँ ने प्यार से अपने बच्चे को पुचकारा।
अगर उसने हर्ट किया तो?
वो परेशान हुआ।
नहीं करूँगा हर्ट मैं।
गुस्सीला बच्चा तेज़ी से बोला और फिर फटाफट बच्ची को उठाने लगा। उसकी माँ ने बच्ची उठाकर देने में मदद की, जबकि कमगो बच्चे के चेहरे पर वाज़ेह परेशानी थी। उससे अपने भाई अब्दुल पर पहली बार गुस्सा आया था, जिसे वो खामोशी से ज़ब्त कर रहा था। बच्ची की माँ खामोशी से ये मंजर देख रही थी। अब्दुल अब बच्ची को अपने नन्हे बाजुओं में उठाए तो उससे बेड की जानिब गया।
आनी देखें, she is so cute.
वो अपनी आनी के पास खड़ा उन्हें नन्ही परी दिखा रहा था। वो बहुत खुश था, जबकि कमगो बच्चा अपनी जगह से नहीं हिला था। वो कोट के पास ही खड़ा था। फिर उससे चेहरा घुमाकर बच्चे की माँ की जानिब देखा।
इसका नाम क्या रखा है आपने?
वो ऐसे बात कर रहा था जैसे कोई छः साल बच्चा नहीं, बल्कि छब्बीस साल का नौजवान लड़का हो। इससे पहले बच्चे की माँ नाम बताती।
इसका नाम हम ईमाने रखेंगे।
बच्ची को गोद में उठाए अब्दुल अब अपने भाई की जानिब आया। वो बच्ची को लेकर खुश हो गया था।
देखो ना, आनी ने अपनी बेटी का नाम मिन्हा रख दिया है, जबकि हमें तो ईमाने चाहिए थी ना।
उसका गुस्सा जैसे कहीं गायब हो गया था। पाकिस्तान आने से पहले दोनों भाइयों ने पहली बार मिलकर कोई प्लान बनाया था, बल्कि अब्दुल ने अपने भाई के सर पे थोपा था।
आनी की बेटी हुई तो हम उसका नाम ईमाने रखेंगे।
वो पूरा दिन अपनी माँ का सर खाता, पर उनके आने से पहले ही उसका नाम मिन्हा रखा जा चुका था। पर उसे तो ईमानी चाहिए थी, जाने क्यों उसे ईमानी नाम से इतनी रुकबत होती।
ये लो, तुम भी देख लो।
अब्दुल का जब दिल भरा तो उसने बच्ची अपने भाई को थमा दी। उसे बाहों में लेते ही हाथ के चेहरे पर अजीब सी खुशी उभरी। उससे झुककर बच्चे की पेशानी को छुआ, बहुत ही मोहब्बत से, बहुत ही अकीदत से।
आपकी बेटी बहुत अच्छी है, बहुत प्यारी है, ज़रा भी नहीं रोती, जबकि मैंने रोए जा रही है।
वो बच्ची को थामता उसकी माँ के करीब गया। वो दोनों अब मिन्हा को मिन्हे बना चुके थे। उन्हें अपनी मर्ज़ी के नाम पसंद आते थे।
आप इस अस्पताल में कब तक हैं?
उससे बच्चे की माँ से पूछा। शायद शाम तक। माँ हैरानी से उस बच्चे को देख रही थी जो कितना अजीब था और अब किसी सोच में डूबा हुआ था।
आप मुझे अपना नंबर दे दें, मैं जब तक यहाँ हूँ ईमाने से मिलने आता रहूँगा।
अब संजीदा से अपनी माँ से कह रहा था कि वो बच्चे की माँ का नंबर ले ले। मेरे पास मोबाइल फ़ोन नहीं है। बच्चे की माँ फीका सा मुस्कुराई।
ओह,
उसने बच्ची को वापस कोर्ट में लिटाया।
आप अपने घर का पता बता दें, हम आ जाएंगे।
वो अपनी बात पर कायम था। बच्चे की माँ ज़रा डरी सहमी सी थी, उसने फिर भी अपने घर का पता बता दिया।
ईमाने का ख्याल रखिएगा, ये बहुत ख़ास है, बिल्कुल मेरी मॉम की तरह।
बच्चे ने अपनी माँ की जानिब देखा जो अपनी बहन से बातें कर रही थी।
गुड बाय ईमाने, मैं तुमसे जल्द मिलने आऊँगा।
उससे झुककर फिर से बच्ची को प्यार किया और फिर वो अपनी माँ की जानिब बढ़ गया और वो मिन्हा को देख रहा था, जबकि अब्दुल काफ़ी खुश नज़र आ रहा था। वो कभी मिन्हा को देखता तो कभी ईमाने को, दोनों में एक दिन का फ़र्क था और दोनों उससे प्यारी लग रही थीं।
तुमने ईमाने की मॉम का नंबर लिया था?
वो अब वापस जा रहे थे जब अब्दुल ने हाथ से पूछा।
उनके पास मोबाइल फ़ोन नहीं था।
उसे संजीदगी से जवाब दिया।
तो हम उससे कैसे मिलेंगे?
उसे हाथ से ही उम्मीद नहीं थी कि वो बिना फ़ोन नंबर लिए आ जाएगा। उसकी तेवरी चढ़ चुकी थी, नाक फूल चुकी थी।
मैं नहीं जानता।
हाथ ने उसे संजीदगी से जवाब दिया। वो दोनों गाड़ी में बैठे अपनी आने के घर जा रहे थे। मिन्हा उनके साथ थी पर वो दो थे, उन्हें ईमाने भी चाहिए थी। अब्दुल तो ज़िद्दी था। वापसी के वक्त उसने जितना बड़ा ड्रामा किया था, वो अस्पताल वालों को, बच्ची की माँ को, यहाँ तक उनकी अपनी माँ को सारी उम्र याद रहने वाला था। वो ऐसा ही था, उसका दिमाग कभी भी कहीं भी उलट जाता था।
आप ईमाने को हमें दे दें, हम इसका ख्याल रखेंगे।
वो उसके पास से हिल नहीं रहा था। अब्दुल, गलत बात है। जब उसकी माँ तंग आ गई तो घूरी से नवाजा।
नहीं, हम ईमाने को लेकर जाएंगे।
और फिर अगले ही पल उसकी चीखों से पूरा अस्पताल जैसे कमरे के बाहर इकट्ठा हो गया था। वो ड्रामेबाज था, लेकिन इतना बड़ा ड्रामेबाज था ये हाथ ने आज देखा था। वो वहाँ से ना हिलता अगर हाथ उसके कान में सरगोशी ना करता। और अब वो गाड़ी में बैठे थे, वो ईमाने को छोड़ आए थे।
तुमने झूठ क्यों बोला? तुमने कहा तुम ईमाने से मिलने का तरीका जानते हो।
अब्दुल अब खा जाने वाली नज़रों से अपने भाई को देख रहा था। उसे लगा था हाथ के पास ज़रूर कोई तरीका होगा। उससे उसके कान में यही सरगोशी की थी।
ईमाने अगर हमारी हुई तो हमें मिल जाएगी।
हाथ के चेहरे पर सुकून ही सुकून था, जबकि अब्दुल का दिल कर रहा था अपने भाई को उठाकर बाहर फेंक दे। वो आज ईमानी को अपने साथ लेकर ही आता, पर उसके भाई ने बीच में ही आकर काम ख़राब कर दिया था। वो उसे कभी माफ़ नहीं करने वाला था।
ईमान को गुरेज़ी बहुत पसंद है। मैं सोच रहा हूँ पूरे लॉन में दरख्त लगवा दूँ और पूरे इंस्टीट्यूट को बेलों से भर दूँ।
वो टेरेस पर खड़ा मार्था से डिस्कस कर रहा था। वो भूल चुका था कि ईमान ने उससे रिज़्क़ हलाल को लेकर किस कदर बहस की थी। उसे लगता था कुछ भी हो जाए, ईमान कितना ही झगड़ ले, और उसे होना तो maseel का ही था ना। भाई, वो उसकी मोहब्बत को अपना जो चुकी थी। वो ईमान को अपनी समझता था। उससे अपनी आंखों में जाने कितने ख्वाब सजा लिए थे, जबकि वो नहीं जानता था ईमान कोई रास्ता ढूंढ रही थी, वो रास्ता जो उसे maseel से अलग कर सके, क्योंकि वो एक और अब्दुल शहाब को बर्दाश्त नहीं कर सकती थी। पर वो दिमाग और दिल की अजीब जंग के ज़ेर असर थी। वो maseel के ख्वाब भी नहीं तोड़ना चाहती थी और उसके साथ रह भी नहीं सकती थी। उससे अपनी पूरी कोशिश कर ली थी, पर वो दोनों मशरिक और मगरिब जैसे थे। एक का उरूज दूसरे का ज़वाल था। वो हर वक्त सोचती रहती कि आखिर कैसे सलमा बेगम को बताएगी कि वो किसी पराये शख्स की मोहब्बत अपना चुकी है। वो अपने हाथों से अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मार चुकी है। अभी तक उसने सलमा बेगम से इस बात का जिक्र नहीं किया था, पर एक ना एक दिन तो करना ही था। उसके पास बस एक महीना रह गया था, सिर्फ एक महीना। वो वापस चली जाती, शायद हमेशा के लिए। वो कभी पलट कर ना आ पाती। और उसी खौफ से उसे अकेडमी का याद आया। वो ये एक महीना अकेडमी ज्वाइन करना चाहती थी। उसने अपने ऑफिस बात कर ली थी।
वेलेंसिया ऑफिस से उसे पाकिस्तान में मौजूद ऑफिस में ट्रांसफ़र कर दिया जाता। उसका ये मसला तो हल हो गया था। वो अब मज़ीद देर नहीं करना चाहती थी, इसलिए उसे अकेडमी की तरफ से जो ईमेल कायनात के होते हुए मौसूल हुई थी, उसने उसी ईमेल पर ज्वाइनिंग का पूछा था और उसकी खुशी की कोई इंतहा नहीं रही जब एकेडमी वालों ने उसे बुला लिया था। वो कल से एकेडमी ज्वाइन करने वाली थी। इसी खुशी में पूरी रात ठीक से नहीं सो पाई। वो बेचैन रही थी, पर वो नहीं जानती अगली सुबह उसकी ज़िंदगी में एक भयानक मोड़ लाने वाली थी।
मैं लाइव आता रहूँगा, तुम परेशान मत होना।
वो अपनी पैकिंग कर रहा था। आज कुछ दिनों के लिए वेलेंसिया जा रहा था। उसे वहाँ की एकेडमी विज़िट करनी थी। वो साद को कुछ हदायत दे रहा था।
मैं भी आपके साथ चलूँ?
साद ने बिलाखिर पूछ ही लिया। उसे हाथ से अजीब सी उनसियत हो गई थी।
जब मैं वर्ल्ड टूर पर जाऊँगा तो तुम्हें ज़रूर लेकर जाऊँगा, पर अभी यहाँ का प्लेटफॉर्म तुम देखो। मैं जल्द वापस आऊँगा। मैं चाहता हूँ मेरे आने तक तुम स्कूल की जगह कंफर्म कर लो।
साद ने उसकी बात सुनकर हाँ में सर हिलाया। वाकई ये काम तो सबसे ज़रूरी था। साद का इरादा स्पेशल बच्चों के लिए एक स्कूल बनाने का था और ये बहुत बड़ा प्रोजेक्ट था जिनकी शुरुआत उन्हें अभी से करनी थी। साद ने एक दो जगह देखी थी जिन्हें अब वो साद के हवाले करके जा रहा था ताकि वो विज़िट करके कंफर्म कर ले। साद बहुत समझदारी से उसके साथ चल रहा था। वो हाथ से बहुत मुतासिर था और उसी की तरह अब अपने जहन में एक्टिव रहने की पूरी कोशिश कर रहा था। साद चला गया जबकि हाथ एक ज़रूरी काम में मसरूफ़ हो गया। वो रात एक बजे फ्री हुआ। अगली सुबह उसकी फ़्लाइट थी। एक बजे के करीब वो सोने के लिए लेट गया। वो काफ़ी थका हुआ था, इससे जल्द ही नींद की वादी में उतर गया। पर वो गहरी नींद कभी नहीं सोया था और इस वक्त भी वो कच्ची नींद के ही ज़ेर असर था जब उसे वो ख्वाब फिर से नज़र आया। दलदल में धुससी वो लड़की पूरी तरह चीख रही थी। स्याह बारिश में उसका आरजे वाला बैग दलदल के बाहर पड़ा रह गया था। अब्दुल की एक ज़ोरदार पुकार पर वो झटके से उठा। उसने गहरे सांस लेकर खुद को नॉर्मल करने की कोशिश की। वो जानता था ये ख्वाब था, पर वो इस ख्वाब से ना पीछा छुड़ा पाता था और ना ही उस खौफ से बाहर निकल सकता था। वो बेड से पाँव नीचे लटका कर सर थाम कर बैठ गया। सफ़ेद रंग की टी शर्ट और खुले से ट्राउज़र में वो पसीने से भीगा हुआ था। उसे जब भी ये ख्वाब नज़र आता वो अजीब खौफ में मुब्तला हो जाता था। वो किसी से ना डरने वाला एक ख्वाब से डर जाता था। फिर कुछ याद आने पर उसने मिस एल्फ की वो चैट ओपन की जहां उन्होंने किसी उम्मे ईमान नामी लड़की का नंबर सेंड किया था जिसका वो बैग था। उससे नंबर मिलाया पर वो बंद जा रहा था। उसने फ़ोन वापस रख दिया। उसके लिए वो लड़की इतनी अहम नहीं थी कि वो बार बार फ़ोन करता। एक बार उससे पहले कॉल की थी, फिर अचानक होने वाले रोड हादसे की वजह से वो बात नहीं कर पाया था और आज उसका नंबर बंद था।
आखिर कौन है ये लड़की? क्यों नजर आती है बार बार?
वो झुंझुला उठा था। सुबह के चार बज रहे थे। आठ बजे उसकी फ़्लाइट थी। वो तीन घंटे ही सो पाया था। उसमें उससे ये ख्वाब देख लिया। उसे अब नींद नहीं आनी थी, वो जानता था। कुछ देर इधर उधर टहलने के बाद वो अब लैपटॉप की जानिब मुतवज्जह हो गया। उसका मेल बॉक्स सैकड़ों ईमेल से भरा पड़ा था और अब काम के ईमेल्स को पूरी तवज्जो से देख रहा था वो। कुछ देर बाद वो ख्वाब उसके जहन से महव हो चुका था। ईमेल्स पढ़ने के बाद वो ये फैसला कर चुका था कि अगला लाइव सेशन उसे किस मौज़ू पर करना था। राइटर्स नोट दो मिनट की खामोशी उन सब के लिए जिन्होंने हाथ और अब्दुल को एक समझा। वो चार सौ लोग जिन्होंने हाथ और अब्दुल के एक ही शख्स होने पर वोट दिया। I am just laughing. और पाँच मिनट की खामोशी उन पचास साठ लोगों के लिए जिन्होंने maseel को ही हाथ बना दिया। लॉट्स ऑफ लव। सब राइटर्स एक जैसा नहीं लिखते और मुझे कोई शौक नहीं है एक ही वक्त में अपने एक किरदार को चार पांच किरदार बनाकर पेश करने का। मैंने कहा भी था कि सबका हाल चल रहा है। अस्पताल वाले पागल खाने वाले मनाजिर फ्यूचर के हैं, जबकि ये हाल है। फिर भी आप लोगों को फिल्मी बनने का बहुत शौक है। So innocent. Noor Rajput.